तो गाइज़ मेरे चैनल का monetization disable हो चुका है। ये बात 21 जनवरी 2021 की है, जब मेरे चैनल के ऊपर अचानक से मैं वीडियो अपलोड करने जाता हूँ एंड अपलोड करते टाइम जब मैं उसका monetization इनेबल करता हूँ तो मुझे पता चलता है कि आपका जो चैनल है उसका monetization disable कर दिया गया है। वो भी इसलिए क्योंकि आपने मिसलीडिंग टाइटल यूज़ किया है। तो अभी मैं आपको वीडियो के अंदर वो भी बताऊंगा कि मेरी ऐसी कौन सी वीडियोज़ है जिसके अंदर मिसलीडिंग टाइटल को यूज़ किया गया है। तो भाई बहुत बुरा लगता है क्योंकि मैं youtube के ऊपर बहुत सालों से मेहनत कर रहा हूँ। मैंने अपने चैनल को ग्रो करने के लिए बहुत सारी वीडियोस अपलोड कर दी है, अपना पूरा एफर्ट लगा दिया है, सारी चीज़ें मैंने कर ली है। उसके अलावा भी मेरे जो एवरेज व्यू है वो अभी तक स्टेबल नहीं है। मैं अपना अच्छे से अच्छा कंटेंट देने की कोशिश कर रहा हूँ, अच्छे से अच्छी वीडियोस बनाने की, अच्छे से अच्छा टॉपिक मैं अपने चैनल के ऊपर डेली लाता हूँ, यहाँ तक कि हमेशा मैं यूनिक कंटेंट बनाने की कोशिश करता हूँ। लेकिन उसके बावजूद भी मेरे जो चैनल की रीच है उसको youtube ने बहुत ज़्यादा मतलब कम कर दिया है। मेरे चैनल को बिल्कुल भी youtube रिकमेंड नहीं करता है। उसके अलावा चलो जो भी था, मेरा चैनल जितना भी कमा रहा था वो ठीक ठाक था मेरे लिए, उससे मेरा काम चल रहा था कि मैं अपने चैनल के ऊपर काम कर पा रहा था। लेकिन गाइज यहाँ पर 21 तारीख को जब मैं रात को 10 बजे अपनी वीडियो को शेड्यूल करता हूँ, उसका monetization इनेबल करता हूँ, तो उसके ऊपर जैसे मैं ऐड लगाने जाता हूँ तो मुझे पता चलता है कि आपका जो monetization है उसको youtube ने disable कर दिया है, वो भी इसलिए कि आपने मिसलीडिंग टाइटल या फिर कीवर्ड या फिर डिस्क्रिप्शन यूज़ किया है। तो भाई देखो, youtube की हर पॉलिसी और हर क्रिएटर की जो youtube टिप्स बताता है उसकी हर वीडियो को मैं ऑलमोस्ट देखता ही हूँ, एक भी ऐसा वीडियो नहीं जो छूटा हुआ है। लेकिन यहाँ पर मैंने जब अपने चैनल के ऊपर चेक किया, जो यूट्यूबरों का कहना है कि आप अगर अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर कॉमा टैग अगर यूज़ करते हैं तो आपके चैनल के ऊपर आपका monetization disable किया जा सकता है, आपको मिसलीडिंग टाइटल का रीज़न बताकर। तो मैंने यहाँ पर अपने चैनल के ऊपर चेक किया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो भी मैं भी आपको बताऊंगा अपने सिस्टम के ऊपर, और ये भी बताऊंगा कि हो सकता है कहाँ पर मेरी गलती हो रही है। तो यार मैंने क्या किया, उसी रात को मैंने अपने कुछ यूट्यूबर भाई को कॉल किया, जिसमें से एक इराज वर्ल्ड हमारे जोशा भाई है, उन्होंने मेरी काफ़ी हेल्प करी। उन्होंने बहुत सारी कोशिश की youtube टीम से बात करने की, क्योंकि monetization disable होने के बाद आपके पास youtube सपोर्ट टीम से बात करने का कोई ऑप्शन नहीं रहता है। तो मैंने उनको कहा, उन्होंने कोशिश की, लेकिन उनका भी कॉन्टैक्ट नहीं हो पा रहा था youtube टीम से। उसके बाद मैंने टेक्निकल सोहेल से बात की, तो टेक्निकल सोहेल भी ट्राई कर रहे थे youtube टीम से बात करने की। तो इन दोनों मेरे यूट्यूबर भाई को बहुत बहुत thank you. तो इन्होंने बहुत कोशिश की लेकिन इनसे नहीं हुआ। तो अचानक मेरे पास रात को 12 से 1 बजे मेरा youtube सपोर्ट टीम से बात हो गई, मतलब कि कहीं से वो मुझे चार्ट मिल गई, मतलब चार्ट का ऑप्शन मिल गया। तो मैंने youtube टीम से बात करी, उनको मैंने बोला कि भाई देखो मेरा जो चैनल है उसके ऊपर मेरा monetization disable कर दिया है, जबकि मिसलीडिंग कंटेंट बताकर। तो उन लोगों का जो रिप्लाई था, नॉर्मली सभी जो यूट्यूबर जो बताते हैं वो सेम होता है, वो लोगों की तरफ से रिस्पॉन्स आपको कुछ भी नहीं मिलता है। उन्होंने मुझे यही कहा कि हमारी वो जो टीम है जो monetization सेक्शन वाली है वो अलग है, उन्होंने एक बार अगर कोई डिसीजन ले लिया है तो हम उसको क्लियर नहीं कर सकते। तो मैंने उनको बोला भाई आप एक बार कोशिश करो, आप देखो अपने सुपरवाइज़र से बात करो, उनको बोलो मेरे चैनल के बारे में सब चीज़ें करो। तो उन्होंने मेरा मेल वगैरह लिया, मुझे दूसरे दिन मुझे मेल किया कि हाँ ठीक है आपके चैनल के ऊपर हम कोशिश कर रहे हैं। तो भाई अभी देखो दो तीन दिन होने लगे, अब मेरा वीडियोस बनाने के ऊपर भी इतना कोई खास मूड नहीं है, क्योंकि मेरा जो पूरा जो माइंड है वो उसी तरफ है कि एक्चुअल में ऐसा हुआ क्या है जिसकी वजह से मेरे चैनल के साथ ऐसा हो गया है। तो खैर अभी तो monetization इनेबल नहीं हुआ, लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर मेरे चैनल के ऊपर कौन सी ऐसी वो चीज़ है जिसके वजह से मुझे ये दिक्कत हो रही है। देखना आप भी, आपको भी देखने के बाद सब पता चल जाएगा कि हाँ सही में यहाँ पर मेरे चैनल के अंदर प्रॉब्लम है या फिर नहीं है। हम्म। तो गाइज यहाँ पर मैं अपने डैशबोर्ड के ऊपर आ चुका हूँ एंड यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि important notifications channel no longer monetizing. तो हमारा monetization यहाँ पर बंद कर दिया है वो कि जनवरी 22 2021 को शाम को आठ बज के छप्पन मिनट के ऊपर। यहाँ पर अभी हम लर्न मोर के ऊपर जाते हैं एंड देखते हैं कि youtube का यहाँ पर क्या कहना है। Your channel is no longer eligible to monetize, मतलब कि अब आप youtube से पैसा नहीं कमा सकते। What should you do next, अब आप अगला क्या करेंगे। तो यहाँ पर उन्होंने बताया कि रिव्यू our feedback, आप हमारे फीडबैक को रिव्यू करो और आपके चैनल के अंदर मिसलीडिंग टाइटल्स या फिर टैग्स या फिर डिस्क्रिप्शन ऐड है जिसकी वजह से आप सब्सक्राइबर को इंक्रीज कर रहे हो या फिर आप अपनी व्यूज को इंक्रीज कर रहे हो। तो अभी मेरे चैनल के ऊपर ऑलमोस्ट 80,000 सब्सक्राइबर होने वाले हैं एंड 2 लाख से भी बहुत ज़्यादा मतलब यहाँ पर मेरा वॉच टाइम हुआ हुआ है। तो मैं यहाँ पर कंटेंट के ऊपर जाता हूँ एंड आपको अपनी वीडियोस बताता हूँ कि ऐसी कौन सी मेरी वीडियोस है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर इस वीडियो को ओपन करके आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने वीडियो को ओपन किया एंड इसका डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। मेरे डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको बिल्कुल भी यहाँ पर कोई भी कॉमा टैग नहीं दिखेगा। यहाँ पर सिर्फ मैं कुछ हैशटैग यूज़ करता हूँ जो कि ऑलमोस्ट 15 के करीब होते हैं। उसके अलावा यहाँ पर बिल्कुल भी कॉमा टैग यूज़ किया हुआ नहीं है। ऐसी एक वीडियो नहीं बल्कि हर जितनी भी मेरी वीडियोस है उन सभी वीडियोस को मैं आपको यहाँ पर उठाकर दिखा देता हूँ। मैं आपको रैंडमली यहाँ पर वीडियो बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को भी लगे हाँ ठीक है। देखिए यहाँ पर इस वीडियो को भी मैं आपको बता देता हूँ।
तो इसके डिस्क्रिप्शन के अंदर भी आप देख सकते हैं। देखो यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि यहाँ पर बिल्कुल भी कॉमा टैग किसी भी डिस्क्रिप्शन के अंदर यूज़ किया हुआ नहीं है। तो भाई youtube मतलब कर, करता क्या है यार, मुझे यहाँ पर बस एक चीज़ लगती है कि youtube बस अपने बॉट को भेजकर ये चीज़ों को कर लेता है और किसी के भी चैनल के ऊपर कोई भी हरकत कर लेता है। मतलब किसी को स्ट्राइक दे दिया, किसी का वीडियो टेक डाउन कर दिया, किसी के चैनल का monetization disable कर दिया, लेकिन यहाँ पर प्रॉपर कोई भी उसके पास सबूत नहीं है कि भाई आपने ऐसा किया है वैसा किया। और यहाँ पर ऐसा भी नहीं कि आपको youtube बताएगा कि आपने इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर ये सब किया है। बट मुझे यहाँ पर अगर आप एक क्रिएटर है तो मुझे यहाँ पर ये लगता है कि यहाँ पर youtube ने मेरे किस वीडियो की वजह से मेरे चैनल का monetization disable किया है। तो youtube का कहना है कि आप किसी भी सेलिब्रिटी की फोटो को व्यूज गेन करने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लगभग चार पाँच दिन पहले एक वीडियो बनाई थी कि अर्नब गोस्वामी की व्हाट्सएप चैट कैसे लीक हुई। तो यहाँ पर मैंने टाइटल के अंदर एंड अपने थंबनेल के अंदर अर्नब गोस्वामी के नाम को और उसके फोटो को यूज़ किया। बट इस वीडियो के अंदर मैंने अर्नब गोस्वामी के बारे में सिर्फ इतना बताया कि उनकी जो चैट लीक हुई है उसके पीछे का कारण क्या है और दूसरी बात एंड टू एंड इंक्रिप्शन के बारे में। और गाइज उसके अलावा अगर यहाँ पर हम टाइटल की अगर बात करें तो अभी जैसे कि 2021 में जनवरी के ऊपर, जनवरी के अंदर सबसे बड़ा जो ट्रेंडिंग टॉपिक था वो था व्हाट्सएप की न्यू प्राइवेसी अपडेट, जिसके ऊपर ऑलमोस्ट मैंने काफ़ी सारी मतलब 10-12 वीडियोस बनाई हैं जिनके टाइटल लगभग सेम है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि पूरे के पूरे मैंने सेम उठाकर डाल दिया है, फिर सेम टैग उठाकर डाल दिए हैं। यहाँ पर मैंने टाइटल्स के अंदर बहुत सारे चेंज किए हैं क्योंकि मैं हर वीडियो के अंदर एक अलग इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा था एंड नई नई पॉलिसी अपडेट थी, व्हाट्सएप न्यू प्राइवेसी अपडेट था, तो मैंने इस इस हैशटैग को और इस टैग को अपने चैनल के ऊपर बहुत बार बहुत ज़्यादा यूज़ किया है। ऑलमोस्ट अपनी हर वीडियो के अंदर मैंने इस टैग को यूज़ किया। तो मुझे लगता है कि इसकी वजह से youtube के बॉट सिस्टम ने इसको डिटेक्ट किया और डिटेक्ट करने के बाद उसने मेरे चैनल के monetization को disable कर दिया। तो भाई देखो, मैंने तो अभी youtube को बोला कि आप मेरे चैनल को ह्यूमन रिव्यू करो, मैनुअल रिव्यू करो, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। लेकिन जहां तक मुझे लगता है कि अब मुझे क्या-क्या करना चाहिए वो भी मैं भी आप लोगों को बता दूंगा, बता दूंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले जो मेरे व्हाट्सएप न्यू प्राइवेसी अपडेट की जितनी भी वीडियोस है, सबसे पहले तो मुझे उसके टैग्स को चेंज करना है, उसके अंदर सेम टैग नहीं आना चाहिए। और दूसरी बात, उसके टाइटल को भी मुझे यहाँ पर चेंज करना है। उसके अलावा कुछ ऐसी जो वीडियोज़ है जो लगभग थोड़ी बहुत सिमिलर है तो उनको भी मुझे यहाँ पर डिलीट करना होगा। एंड साथ में जो मैंने इस अर्नब गोस्वामी की वीडियो को डाला है इसको भी हो सकता है मुझे डिलीट करना होगा। तो हो सकता है कि मेरे चैनल के ऊपर से monetization मेरा इनेबल हो जाए। तो गाइज यहाँ पर अभी अगर मैं आपसे monetization की अगर बात अगर करूँ तो मेरा जो monetization है वो अभी मुझे यहाँ पर ऐसा नहीं कि हमेशा के लिए मतलब कि disable कर दिया है, बल्कि यहाँ पर मुझे भी वन मंथ का टाइम है। यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि आप फिर से रीअप्लाई कर सकते हैं 21 फरवरी 2021 को। तो अब मुझे 21 फरवरी तक रुकना है, अपने चैनल के ऊपर पूरी चीज़ें सही सही करना है और उसके बाद फिर monetization के लिए फिर से भेज देना है। तो भाई अब देखना यह है कि अब चैनल का क्या होता है।
खैर, बस आप लोगों आप लोग दुआ करो और आप लोगों का मुझे सपोर्ट चाहिए कि मेरे चैनल के ऊपर monetization इनेबल हो जाए। अगर आप पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आ रहे हैं तो आप सबसे पहले मेरी सभी वीडियोस को चेक करो। अगर आपके काम की अगर वीडियोस होती है, अगर आपको लगता है कि हाँ ठीक है, इसके वीडियो में कुछ है, कुछ वैल्यूएबल कंटेंट है, तो आप ज़रूर से मेरी सभी वीडियोस को चेकआउट करो एंड साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो ठीक है, वीडियोस तो वैसे कंटिन्यू आती रहेंगी, जो अभी आती थी वैसी उसी तरीके से वीडियोस आएंगी। अब जो है youtube का वो एक महीने के बाद देखेंगे, जितनी चीज़ें मेरी तरफ से पॉसिबल हो सकती है मैं कर लूँगा। और जो भी youtube की तरफ से होता है, मैं अगर मेरा monetization अगर इनेबल होता है या फिर और अगर कुछ होता है तो मैं उसके बारे में ज़रूर से आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। सो गाइस, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, bye bye.